Hello friends, welcome all of you quality and facts. दोस्तों, आज मैं आपके सामने इंडियन पॉलिटिकल थिंकर की ये अठारहवीं वीडियो लेके आया हूँ। इससे पहले हमने सत्रह थिंकर्स जो हमारे इंडियन थिंकर्स लगे हैं हमारे सिलेबस में वो कवर कर चुके हैं। वो वीडियोज़ आप देखना चाहते हैं तो आप नीचे गए लिंक से पूरा का पूरा कोर्स वहाँ पे देख सकते हैं। तो आज ये अठारहवां जो हमारा लेक्चर है इसमें हम डिस्कस करेंगे political thoughts of Ram Manohar Lohia. Lohia के जितने भी राजनीतिक विचार है उसको इसमें समझेंगे। अगली 19वीं वीडियो हमारी रहेगी जेपी नारायण पे और लास्ट वीडियो हमारी रहेगी दीनदयाल उपाध्याय पे। तो एक दो दिन के अंदर ये पूरा का पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, तो आप इसको डिस्क्रिप्शन में जाके इसकी पूरी वीडियो आप देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Ram Manohar Lohia का जीवन परिचय, डॉक्टर लोहिया की प्रमुख रचनाएं, डॉक्टर लोहिया के सामाजिक विचार, समाजवाद, लोहिया के राजनीतिक विचार, गांधीवादी विचार, चौखंबा राज्य की इनकी जो परिकल्पना थी उसको इसमें देखेंगे, सप्त क्रांति का सिद्धांत देखेंगे, विश्व संसद का समर्थन व निरंकुश शासन का विरोध, इसके बारे में इनके विचारों को देखेंगे और लास्ट में हम देखेंगे इनके जाति संबंधी विचारों को। तो सबसे पहले इनके जीवन परिचय से हम शुरू करेंगे। ओके, तो जीवन परिचय बेसिकली आप यहाँ पे देख रहे हैं 1910 से लेके उन्नीस तक का इनका टाइम पीरियड है। और डॉक्टर Ram Manohar Lohia का जन्म 23 मार्च 1910 को फैजाबाद में हुआ था। 23 मार्च किस लिए इम्पोर्टेंट है ये आप लोगों को पता होगा, शहीदी दिवस मनाया जाता है 23 मार्च के दिन। तो 23 मार्च 1910 को इनका जन्म फैजाबाद में हुआ है। उनके पिताजी हीरालाल पेशे से एक अध्यापक थे। उनके पिताजी गांधी जी के अनुयायी थे। जब वे गांधी जी से मिलने जाते थे तो Ram Manohar Lohia को भी अपने साथ ले जाया करते थे। इसके कारण गांधी जी के व्यक्तित्व का उनके मन पर गहरा असर पड़ा, गांधी जी के व्यक्तित्व का। ठीक है, तो गांधीवादी विचारक ये कैसे बने, क्योंकि इनके पिताजी बेसिकली गांधीवादी एक चिंतक थे और गांधी से, गांधी के वो एक अनुयायी थे। पिताजी के साथ 1918 में अहमदाबाद कांग्रेस अधिवेशन में पहली बार ये शामिल हुए थे। तो पहली बार किसी कांग्रेस के अधिवेशन में जब Ram Manohar Lohia शामिल हुए थे वो था 1918 में अहमदाबाद का कांग्रेस अधिवेशन। बनारस से इंटरमीडिएट और कलकत्ता से स्नातक की पढ़ाई करने के बाद उन्होंने उच्च शिक्षा के लिए लंदन के स्थान पर बर्लिन का चुनाव किया। तो इन्हें बेसिकली लर्न लंदन भेजा जा रहा था पढ़ने के लिए, लेकिन इन्होंने कहा कि मैं बर्लिन पढ़ाई के लिए जाऊंगा। तो बर्लिन आपको पता है जर्मनी में यह है, फ्रैंकफर्ट स्कूल आपको पता है मार्क्स के साथ ये जुड़ा हुआ है। तो बर्लिन में जाने के बाद इनका क्या है, समाजवाद की तरफ रुझान होता है, क्योंकि बर्लिन जर्मनी की राजधानी है और फ्रैंकफर्ट स्कूल आपने सुना होगा मार्क्सवाद का एक गढ़ माना जाता है। और बर्लिन स्कूल में, स्कूल के अंदर क्या है, समाजवाद के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता था। तो आ, आपने Ram Manohar Lohia का समाजवाद पढ़ा होगा कि समाजवादी विचार इनके क्या है, तो सारे के सारे यहीं से इनके विचार ओरिजिनेट हुए हैं। वहीं जाकर उन्होंने मात्र तीन माह में जर्मन भाषा पर अपनी मजबूत पकड़ बनाकर अपने प्रोफेसर जोम्बायर्ट को चकित कर दिया। उन्होंने अर्थशास्त्र में डॉक्टरेट की उपाधि केवल दो वर्षों में ही प्राप्त कर ली थी। जर्मनी में चार साल व्यतीत करके डॉक्टर लोहिया स्वदेश वापस लौटे और किसी सुविधापूर्ण जीवन के स्थान पर आज़ादी के संघर्ष में अपनी ज़िंदगी इन्होंने समर्पित कर दी। उसके बाद 1933 में 1933 में मद्रास पहुंचने पर लोहिया गांधी जी के साथ मिलकर देश को आज़ाद कराने की लड़ाई में शामिल हुए। 1933 में पॉलिटिक्स में ये आए। इसमें उन्होंने विधिवत रूप से समाजवादी आंदोलन की भावी रूपरेखा प्रस्तुत की। तो बेसिकली इन्होंने क्या है, समाजवादी आंदोलन को ही अपना लक्ष्य स्थापित किया। सन 1935 में उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे पंडित नेहरू ने लोहिया को कांग्रेस का महासचिव नियुक्त किया। तो क्वेश्चन पूछा गया था कि कांग्रेस के महासचिव डॉक्टर लोहिया कब बने, तो 1935 के अंदर पंडित नेहरू ने, क्योंकि पंडित नेहरू उस टाइम कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके थे। कब रहे थे? उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के अध्यक्ष रहे थे नेहरू। तो नेहरू का काफ़ी ज़्यादा आप बोल सकते हैं उसमें मान सम्मान था, तो उनके कहने पर 1935 में ये महासचिव बने थे कांग्रेस के। बाद में 1942 को महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन का ऐलान किया, जिसमें उन्होंने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। जयप्रकाश नारायण और डॉक्टर लोहिया हजारीबाग जेल से, इन्हें हजारीबाग जेल के अंदर क्या है, कैद किया गया था। तो एक बार क्वेश्चन पूछा गया था, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण को कौन सी जेल में रखा गया था, तो ये थी हजारीबाग जेल। तो ये दोनों, अब लोहिया से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो लोहिया को भी हजारीबाग जेल में रखा गया था, जहां से ये लोग फरार हुए, भूमिगत रहकर आंदोलन का इन्होंने नेतृत्व किया। ठीक है, लेकिन अंत में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और 1946 में उनकी रिहाई हो पाई थी।
डॉक्टर लोहिया अक्सर ये कहा करते थे कि उन पर केवल ढाई आदमियों का प्रभाव रहा है। ओनली ढाई आदमियों का प्रभाव इन्होंने अपने ऊपर माना है। पहला आदमी था मार्क्स, दूसरे थे गांधी और तीसरे थे जवाहरलाल नेहरू, जिन्हें इन्होंने आधा आदमी माना। आधा मतलब इतना ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ा है, आधा प्रभाव जवाहरलाल नेहरू का पड़ा है। तो ढाई आदमी भी पूछा जा सकता है कि ढाई आदमी कौन थे। आज़ादी के समय उनके आज़ादी के समय उनके और पंडित जवाहरलाल नेहरू में कई मतभेद पैदा हो गए थे, जिसकी वजह से दोनों के रास्ते अलग हो गए। बाद के दिनों में 12 अक्टूबर उन्नीस को लोहिया का 57 वर्ष की आयु में क्या है, देहांत हो जाता है। अब देखते हैं डॉक्टर लोहिया की प्रमुख रचनाएँ जो कि अक्सर एग्जाम्स के अंदर पूछी जाती है। तो ये आप यहाँ पे देखिए, सबसे जो इम्पोर्टेंट बुक इनकी है ये है द कास्ट सिस्टम 1964। जाति क्या है और जाति को किस तरीके से ख़त्म किया जा सकता है, जिसको हम आगे इनके विचारों में देखेंगे सबसे लास्ट में। तो 1964 में ये बुक लिखी। फ्रेगमेंट्स ऑफ वर्ल्ड माइंड उन्नीस सौ उनचास में इन्होंने बुक लिखी है। Fundamental of a world mind ये इनके मृत्यु के बाद 1987 में प्रकाशित हुई है। Guilty man of India's partition, यानी इंडिया का जो विभाजन हुआ है उसमें गिल्टी कौन है, उसमें अपराधी कौन है, गांधी की गोली मारकर हत्या की गई, क्या वो जायज़ थी या नाजायज़ थी, क्या कारण थे, कौन गिल्टी उसके अंदर रहे, क्या जिन्ना गिल्टी थे, क्या गांधी गिल्टी थे, या फिर हमारा आप कह सकते हैं हिंदू मुस्लिम का जो मतभेद बढ़े थे, सांप्रदायिकता जिम्मेवार थी, इसके ऊपर इन्होंने क्वेश्चन उठाया है। 1970 में ये मरणोपरांत बुक प्रकाशित हुई है। India China and northern frontier उन्नीस के अंदर इन्होंने बुक लिखी है। इंटरवल ड्यूरिंग पॉलिटिक्स 1965 में इन्होंने बुक लिखी है। मार्क्स गांधी एंड सोशलिज्म उन्नीस कई बार ये बुक एग्जाम में पूछी गई है। मार्क्स गांधी एंड सोशलिज्म तीनों को इन्होंने इसमें क्या है, कंपैरेटिव स्टडी की है। मार्क्स भी सोशलिज्म की बात करते हैं, गांधी भी सोशलिज्म की बात करते हैं, और एक्चुअल में जो सोशलिज्म लोहिया का है उसकी बात इन्होंने इस बुक के अंदर की है। व्हील ऑफ हिस्ट्री, इतिहास का चक्र, ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है। 1955 में इन्होंने ये बुक लिखी है। Salt and Satyagraha, salt and Satyagraha ये पीएचडी की जो थीसिस थी, पीएचडी जिस विषय पे की है इन्होंने, ये थी सॉल्ट एंड सत्याग्रह।
लोहिया के सामाजिक विचारों को सबसे पहले देखेंगे कि समाज के बारे में ये क्या बोलते थे। एक बात आपने क्लियर करनी है, ये इनके सामाजिक विचार है, समाजवादी विचार नहीं है। सोशलिस्टिक ये इनके विचार है, सोशलिज्म से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। तो सामाजिक और समाजवाद I think आपको डिफरेंट पता होगा। सामाजिक का मतलब होता है जो समाज से रिलेटेड हो, जो सोसाइटी से रिलेटेड है, और समाजवादी एक आइडियोलॉजी है, ठीक है। सोशलिज्म एक आइडियोलॉजी है। तो सबसे पहले हम सामाजिक विचार इनके देख रहे हैं। डॉक्टर लोहिया के विचारों पर कार्ल मार्क्स, महात्मा गांधी दोनों के विचारों का प्रभाव पड़ा है। मार्क्स, गांधी एंड सोशलिज्म, ठीक है। तो यहां से आपको पता लग गया होगा कि इनके विचारों के ऊपर कार्ल मार्क्स और महात्मा गांधी दोनों के समाजवाद का विचार, विचारों का प्रभाव पड़ा है। उन्होंने इनमें अद्भुत समन्वय स्थापित किया है, यानी कार्ल मार्क्स के विचारों और गांधी के विचारों के बीच समन्वय किसने स्थापित किया है? डॉक्टर लोहिया ने। तथा इसके श्रेष्ठतम तत्वों को समाहित करते हुए नवीन विचारों का विकास किया है। इनके सामाजिक विचार निम्नलिखित है। तो सामाजिक विचार, सबसे पहला जो सामाजिक विचार है वो है इतिहास का चक्रीय सिद्धांत, जो कि इन्होंने व्हील ऑफ हिस्ट्री के अंदर अपना ये विचार इन्होंने प्रतिपादित किया है, व्हील ऑफ हिस्ट्री के अंदर, ठीक है। तो चक्रीय सिद्धांत को एक बार देख लेते हैं। इनके इतिहास के संबंध में विचार व्हील ऑफ हिस्ट्री में प्रतिपादित है। डॉक्टर लोहिया के अनुसार इतिहास सरल रेखा में आगे नहीं बढ़ता, बल्कि उसकी गति चक्र के समान अपरिवर्तनीय होती है। तो इससे पहले आपने देखा होगा हीगल ने क्या है, हीगल ने लाइनर की बात की थी। इतिहास की, इतिहास का जो विकास होता है वो लीनियर फॉर्म में होता है, यानी पहले परिवार आता है, परिवार के बाद आपकी सिविल सोसाइटी आती है, फिर आपका स्टेट आता है। तो ये कह रहे थे हीगल। उसके बाद आपके आते हैं कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स कहते हैं कि इतिहास का विकास क्या है, जिग जैग होता है, जिग जैग, ठीक है। ये कोई सीधी रेखा में नहीं होता है, इसका विकास कैसा होता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है, ठीक है। लेकिन इसके बिल्कुल डिफरेंट तरीके से विचार प्रस्तुत किए व्हील ऑफ हिस्ट्री में। इन्होंने क्या बोला कि इतिहास एक चक्र के रूप में होता है। इतिहास क्या है, चक्र के रूप में होता है। अगर यहाँ पे माइनस हंड्रेड है, अभी माइनस हंड्रेड में है आपका समाज, ठीक है, इतना नीचे है अभी आपका विकास, बहुत कम विकास यहाँ पे हुआ है। धीरे धीरे क्या होगा, या माइनस एटी, माइनस फिफ्टी, ठीक है, यहाँ पे आपका हो जाएगा जीरो, यहाँ पे प्लस में चला जाएगा, प्लस यहाँ पे आप देखोगे प्लस हंड्रेड पहुँच जाएगा, और वापस यहाँ पे माइनस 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 होके माइनस हंड्रेड तक पहुँच जाएगा। तो इसको समझ लेते हैं।
एक राष्ट्र उन्नति के शिखर पर पहुँच सकता है तथा चक्रीय गति में वह पतन के गर्त पर भी पहुँच सकता है। सेम वैसे ही, या तो जैसे चक्रीय है, या तो वो शीर्ष पे पहुंचेगा या वो गर्त में पहुँच सकता है। यानी हिस्ट्री क्या है, एक व्हील की तरह होती है, जैसे आपका पहिया घूमता रहता है गाड़ी का, कभी ये टॉप पे कभी ये बॉटम पे, तो इस तरीके से विकास चलता रहता है समाज का। पुनः एक समय ऐसा आ सकता है कि पतन के गर्त पर समाज पहुँचा, सॉरी, पतन के गर्त में पहुँचा हुआ राष्ट्र उन्नति करके शिखर पर पहुँच सकता है। यानी आज जो समाज बहुत ही नीचे है, कल वो बहुत ऊपर पहुँच सकता है। आज आपका अमेरिकन सोसाइटी जो टॉप पर है, मैं एम एन रॉय की बात कर रहा हूँ क्योंकि इन्होंने उसको डिफाइन किया, इन्होंने बोला कि आज अमेरिका टॉप पर है, ठीक है, आज अमेरिका टॉप पर है, वो टॉप पे होते हुए भी बॉटम पे पहुँच सकता है, क्योंकि उनका जो कल्चर है वो इस तरीके का कल्चर अपना रहे हैं कि वो गर्त में डेफिनेटली एक दिन पहुंचेगा ही पहुंचेगा, ठीक है। तो इस तरीके से इन्होंने बोला, इस प्रकार राष्ट्रों का उत्थान एवं पतन होता रहता है। उनका कथन था कि वर्गों एवं जातियों तथा विचार प्रेरक प्रवृत्तियों एवं सभ्यताओं के मध्य संघर्ष इतिहास में तब तक चलता रहेगा जब तक कि मनुष्य में बुराई समाप्त नहीं हो जाएगी, ठीक है। तो इसका मतलब है संघर्ष तब तक चलता रहेगा जब तक बुराई विद्यमान है। उसके बाद इनका विचार है भौतिकवाद एवं चेतना, दोनों को इन्होंने महत्व दिया है। तो यहाँ पे देखो, चेतना को महत्व किसने दिया था? गांधी ने। गांधी ने आइडिया को, मोरालिटी को सुप्रीम माना है, जबकि अब देखिए चेतना को गांधी ने भी सुप्रीम माना है और हीगल ने भी सुप्रीम माना है। भौतिकवाद को किसने सुप्रीम माना है? ये माना है कार्ल मार्क्स ने। तो इन विचारों के बीच समन्वय स्थापित इन्होंने किया है। भौतिकवाद एवं चेतना दोनों को महत्व इन्होंने दिया है। डॉक्टर लोहिया कार्ल मार्क्स के द्वंद्ववाद, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद के सिद्धांत को स्वीकार करते थे, किंतु उन्होंने चेतना को अधिक महत्वपूर्ण माना। वे सामान्य उद्देश्यों तथा आर्थिक उद्देश्यों दोनों के स्वतंत्र अस्तित्व को स्वीकार करते थे। उन्होंने भौतिकवाद में चेतनावाद के समावेश पर बल दिया। यानी जो मटेरियलिस्टिक चिंतक, चिंतन दिया गया है, डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म जो कार्ल मार्क्स ने दिया है, उसके अंदर मटेरियलिज्म के साथ साथ अगर आप रैशनैलिटी को, चेतना को, कॉन्शियस को, आइडिया को अगर आप इंक्लूड कर दोगे तो बेस्ट फॉर्म आपके साथ सामने उभर कर आएगा अकॉर्डिंग टू डॉक्टर लोहिया।
डॉक्टर लोहिया के अनुसार, अब देखिए जाति और वर्गों की अवधारणा देखते हैं, जाति और वर्गों में संघर्ष जो चलता रहता है। डॉक्टर लोहिया के अनुसार इतिहास में जाति और वर्ग में संघर्ष होता रहता है, इसी से इतिहास को गति मिलती है। जातियों का रूप सुनिश्चित होता है, किंतु वर्गों की आंतरिक रचना शिथिल होती है। इन दोनों के बीच घड़ी के पेंडुलम के समान आंतरिक क्रियाएँ होती रहती है, इन्हीं से इतिहास को गति मिलती है। डॉक्टर लोहिया के अनुसार जातियों में सामान्यता, गतिहीनता और निष्क्रियता पाई जाती है, जबकि वर्ग सामाजिक गतिशीलता की प्रचंड शक्तियों के प्रतिनिधि होते हैं। तो बेसिकली इन्होंने क्या बोला, जो समाज के अंदर जाति और वर्ग है उनके बीच जो संघर्ष होता रहता है, ये इस तरीके की घड़ी आपने देखी होगी, उसमें एक पेंडुलम होता है। पेंडुलम में क्या है, ये आर पार बजती रहती है। जैसे ही आपके क्या है, लाइक यहाँ पे 12 बजे ये क्या है, आर पार बजती रहेगी, टन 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 टन। उसी तरीके से क्या है, संघर्ष होता रहता है सोसाइटी में, जो कि कभी भी ख़त्म नहीं होता है। और इन्होंने क्या बोला, जो आपका कास्ट सिस्टम है वो क्या है, स्टैटिक है, उसके अंदर किसी भी प्रकार की उन्नति के लिए, विकास के लिए, डेवलपमेंट के लिए कोई भी स्थान नहीं है। जबकि आपका वर्ग जो होता है, जो सामाजिक वर्ग होते हैं, जो इनकम के आधार पे बने होते हैं, उसके अंदर क्या है, गतिशीलता होती है, वो डायनेमिक होता है, वो समाज को आगे ले जाता है। अब देखते हैं लोहिया का समाजवाद या समाजवाद का एशियाई स्वरूप भी इसे कहा जाता है। समाजवाद आप देखोगे हिंदी लिटरेचर में पढ़ाया जाता है, हिस्ट्री के अंदर भी पढ़ाया जाता है, Political Science के अंदर भी पढ़ाया जाता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये इनका समाजवाद का सिद्धांत है, ठीक है, जो कि हम अभी थोड़ा बहुत इसकी झलक देख चुके हैं। इनका जो समाजवाद है, गांधीवाद और मार्क्सिज्म का एक समन्वय उसके बीच उन्होंने स्थापित किया है। डॉक्टर लोहिया का विचार था कि एशियाई राष्ट्रों की अपनी विशिष्ट समस्याएँ हैं। एशियाई जो राष्ट्र है उनकी अपनी कुछ विशिष्ट समस्याएँ हैं, इन्हें एशियाई तरीकों से ही हल किया जाना चाहिए। उनका कथन था कि एशिया में जहां आर्थिक समस्याएँ मुंह बाएँ खड़ी है, पश्चिमी ढंग का समाजवादी प्रजातंत्र कदापि उपयोगी यहाँ पे सिद्ध नहीं हो सकता है। डॉक्टर लोहिया मानते थे कि यूरोप का मशीनी समाजवाद एशिया के देशों के लिए उपयुक्त नहीं है, क्योंकि यहाँ गरीबी अधिक है। उनका कथन था कि परंपरागत आर्थिक विकेंद्रीकरण से एशिया की गरीबी दूर नहीं हो सकती है। अब देखिए, परंपरागत आर्थिक विकेंद्रीकरण से एशिया की गरीबी दूर नहीं हो सकती है। यहाँ बड़ी मशीनों के स्थान पर गांधी जी के विचारों का अनुसरण करते हुए छोटी मशीनों का प्रयोग करना चाहिए। इस प्रकार कुटीर उद्योगों में धन भी कम लगेगा और यहाँ की जो बेरोजगारी है, यहाँ की जो बेकारी है, वो भी बहुत कम यहाँ पे होगी, बहुत बेकारी यहाँ पे घटेगी। लोहिया सहकारी कृषि को प्रोत्साहित करने के पक्ष में थे। वे पाश्चात्य समाजवाद को संवैधानिक एवं विकासवादी निरूपित करते हुए उसे एशिया के लिए अनुपयोगी मानते थे। उनके अनुसार प्रशासन का प्रजातांत्रिकरण करके, प्रशासन जो हमारा है, हमारा जो एडमिनिस्ट्रेशन है, हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है, ब्यूरोक्रेसी का क्या है, डेमोक्रेटाइजेशन करके कम पूंजी लगने वाली मशीनों को लगाकर संपत्ति का समाजीकरण करके एवं आर्थिक एवं राजनीतिक समाजीकरण करके एशियाई समाज के लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता है। तो यहाँ पे आपको इनका समाजवाद का बिल्कुल क्लियर कट आपको आइडिया मिल गया होगा। यहाँ पे इन्होंने सबसे पहले तो ये बोला एशिया की अपनी समस्याएं हैं, एशिया के अंदर डेवलपमेंट के इश्यूज अलग है, यहाँ की भौगोलिक परिस्थितियाँ अलग है, यहाँ की सिविल सोसाइटी अलग है, यहाँ की जाति व्यवस्था, यहाँ का सोशल ऑर्डर सब कुछ अलग है। तो वेस्ट के अंदर जो समाजवाद का नारा दिया गया है वो आपको मुबारक हो। हमें अपना यहाँ पे पैटर्न अपना अपनाना पड़ेगा क्योंकि हमारी समस्याएं ही बिल्कुल अलग है। तो पहली चीज़ तो आपको ये समझ आ गई होगी यहाँ, क्योंकि यहाँ पे अलग यहाँ की समस्याएं हैं जो कि पश्चिमी ढंग से उनका निदान नहीं हो सकता है। और इन्होंने यूरोप का जो समाजवाद था उसे मशीनी समाजवाद बोला, क्योंकि यूरोप का समाजवाद बेसिकली उसकी उत्पत्ति जो हुई थी वो प्रोडक्शन के लिए हुई थी, वो प्रोडक्शन के लिए हुई थी। ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोडक्शन करके किस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लोगों को दे सके, वो इसका मशीनी समाजवाद के रूप में इन्होंने व्याख्या की। और बड़ी मशीनों को इन्होंने घातक माना, क्योंकि बड़ी मशीनों के कारण क्या होता है, छोटे-मोटे जो कारीगर होते हैं, छोटे-मोटे जो मजदूर होते हैं, उनका व्यवसाय खत्म हो जाता है और बेरोजगारी की समस्या का उत-, आ, आ, बेरोजगारी की समस्या उत्पन्न हो जाती है। और कुटीर उद्योगों को इसीलिए इन्होंने बहुत अच्छा माना और सहकारी कृषि को इन्होंने अच्छा माना। सहकारी यानी कोऑपरेटिव एग्रीकल्चर। कोऑपरेटिव एग्रीकल्चर का मतलब होता है लाइक आपका ये एक खेत है, एक खेत के अंग-, अंदर क्या है, 10 लोग काम करेंगे और 10 लोग मिल बांटकर इसकी प्रोडक्शन का इस्तेमाल अपनी ज़रूरतों के लिए करेंगे, ठीक है। और इस तरीके से ये है इनका एशियाई स्वरूप जो इन्होंने समाजवाद को दिया है। अब देखते हैं डॉक्टर लोहिया के राजनीतिक विचार। तो राजनीतिक विचार सबसे पहले देखिए साम्यवादियों से असहमति। हालांकि ये समाजवाद से जुड़े हैं लेकिन समाजवाद से इनकी असहमति थी। अपने शुरुआती जीवन के शुरुआती दौर में ये मार्क्सवाद से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और मार्क्स से बहुत ज़्यादा आइडिया इन्होंने लिए हैं जो कि इन्होंने एक्सेप्ट किया है, लेकिन मार्क्सवादियों से इनकी जो असहमति थी उसको देख लेते हैं।
डॉक्टर लोहिया कार्ल मार्क्स के विचारों से सहमत थे, किंतु वे साम्यवादियों से सहमत नहीं थे। तो एक चीज़ आपको यहाँ पे बता दूं, साम्यवाद अलग है और मार्क्सिज्म अलग है। मार्क्स के जो विचार थे, मार्क्स बोलते थे साम्यवाद कैसे आएगा, मार्क्स बोलते थे साम्यवाद आएगा मजदूरों की तानाशाही के द्वारा, मजदूरों की तानाशाही के द्वारा। और आपको एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दूं कि साम्यवादी पार्टी की बात कभी भी कार्ल मार्क्स ने नहीं की है। जो आपकी कम्युनिस्ट पार्टी है, कम्युनिस्ट की बात कभी भी कार्ल मार्क्स ने नहीं की है। कम्युनिस्ट पार्टी की बात कौन करते थे? लेनिन। ठीक है, तो ये कार्ल मार्क्स के विचारों से तो प्रभावित थे, सहमत थे, लेकिन जो कम्युनिस्ट पार्टी है, जो कम्युनिस्ट पार्टी के विचार थे, उससे ये बिल्कुल भी सहमत नहीं थे। वे साम्यवादियों के भूमि के पुनर्विभाजन को एक मजाक तथा निरर्थक क्रूरता मानते थे। साम्यवादियों के द्वारा जो भूमि का पुनर्विभाजन किया जाता था, साम्यवादी किस तरीके से करते थे? ये जो पूंजीवाद है, पूंजीवाद को उखाड़ फेंका। ये पूंजीवाद के पास इतना सारा जो जागीर, जागीरें थी, इसका क्या है, इसको इन्होंने डिवाइड करके क्या है, छोटे-छोटे मजदूरों के बीच विभाजित कर दिया। इसको इन्होंने मजाक माना। मजाक क्यों माना? क्योंकि मजदूर क्या है, इस भूमि के टुकड़े से सिर्फ अपनी आजीविका ही अर्जित कर पाएंगे, सिर्फ आजीविका अर्जित कर पाएंगे, लेकिन उतनी प्रोडक्शन ये नहीं दे पाएंगे जितनी कि पहले पूंजीपति या जागीरदार दे रहा था। दूसरा कारण ये है क्योंकि इसमें जागीरदार को क्या है, जान से ये मार रहे थे, इसलिए भी ये इनसे समर्थन, इनका समर्थन नहीं करते थे। वे इसलिए भी साम्यवादियों से सम, सम, सहमत नहीं हो पाते थे क्योंकि व्यवहार में साम्यवादी आर्थिक दरिद्रता को अस्त्र बनाकर राज्य के विरुद्ध विद्रोह करा देते थे, उस पर अनुचित दबाव डालते थे। तो बेसिकली क्या है, आर्थिक दरिद्रता यानी गरीब लोगों को, मजदूरों को ये अपने साथ मिलाकर मजदूरों के द्वारा क्रांति करवा देते थे। इवन मजदूरों का जो दिमाग है, उनका इतना दिमाग नहीं है कि उन्हें एक्चुअल कॉज का पता लग पाए कि हम किस लिए लड़ रहे हैं, तो इस, इसलिए भी इसे ये गलत मानते थे। साम्यवादों, साम्यवादियों की पूंजीवाद की व्याख्या उन्हें स्वीकार नहीं थी। साम्यवाद पूंजीवाद को क्या बोलते थे? ओनली शोषण, शोषण का साधन मानते थे पूंजीवाद को, तो वो भी इन्हें स्वीकार नहीं थी। वे वर्ग संघर्ष की साम्यवादी पद्धति को भी अनैतिक मानते थे, क्योंकि संघर्ष बेसिकली इन्होंने क्या है, दो वर्गों में संघर्ष माना, और संघर्ष इन्होंने किस आधार पे माना, मटेरियल कोज के आधार पर, तो इससे भी ये सहमत नहीं थे। Dr. Ram Manohar Lohia का मानना था कि जो आ, वर्ग संघर्ष होता है वो आर्थिक आधार पर ही नहीं होता है, उसमें सामाजिक कारण भी होते हैं, राजनीतिक कारण भी होते हैं, उसमें आइडियोलॉजिकल कारण भी होते हैं। जो साम्यवादी बोलते हैं कि आर्थिक कारण है, वो बिल्कुल गलत इन्होंने ठहराया है। अब बात करते हैं भारत की एकता स्थापना में विश्वास।
डॉक्टर लोहिया ने भारत के विभाजन को परिस्थितियों वश स्वीकार किया। अब देखिए, डॉक्टर लोहिया भारत के विभाजन को बिल्कुल भी स्वीकार नहीं करते हैं, लेकिन गांधी जी का क्योंकि ये समर्थन करते हैं तो इनका मानना था भारत का जो विभाजन हुआ परिस्थितियों की वो मांग थी, अगर भारत का विभाजन नहीं होता तो यहाँ पे बहुत बड़े दंगे हो सकते थे, इसलिए इन्होंने उसे स्वीकार किया। वे मानते थे कि भारत प्रकृति से एक एक है, अतः खंडित हो जाने के बाद भी वह पुनः अवश्य ही एक हो जाएगा। यानी भारत पाकिस्तान विभाजन अभी हुआ है, भारत पाकिस्तान विभाजन अभी हुआ है, लेकिन फ्यूचर में भारत पाकिस्तान एक हो जाएँगे, ऐसा मानना था डॉक्टर लोहिया का। गांधीवाद में आस्था के बारे में इनके विचार देखते हैं। समाजवाद में पूर्ण आस्था होते हुए भी डॉक्टर लोहिया को हिंसा से चिढ़ थी, यानी गांधीवाद से ये प्रभावित थे, इसलिए समाजवाद में तो इनकी पूर्ण आस्था थी, लेकिन ये हिंसा से भी इनको चिढ़ थी, हिंसा के ये विरोधी थे। वे सच्चे गांधीवादी थे, किंतु उन्होंने अपनी विशिष्ट शैली में समाजवादी चिंतन में गांधीवाद प्रबलता के प्रमुख सिद्धांतों का समावेश करने का प्रबलतम प्रबलता से प्रयास किया। यानी इनका जो समाजवाद का सिद्धांत है उसके अंदर गांधी के साथ साथ मार्क्स को भी, लेकिन गांधी को ज़्यादा इन्होंने इसमें प्राथमिकता दी है। समाजवाद के उद्देश्यों को प्राप्त कर, करने के लिए गांधीवादी जन आंदोलनों को बहुत प्रभावी मानते थे। वे अहिंसा को सिद्धांत के रूप में स्वीकार करते थे, किंतु मन, वचन एवं कर्म से दूर रहने की गांधी जी की बात को वे अंतःकरण की गंभीरता से स्वीकार नहीं कर पाते थे कि ये पॉसिबल नहीं है कि मनुष्य मन, कर्म और वचन से क्या है, अहिंसक हो पाए। अपने विरोधियों के लिए वे कई बार कटु भाषा का प्रयोग करते थे, उसमें वो बिल्कुल भी संकोच नहीं करते थे। यानी मन, कर्म और वचन, गालियां भी वो कई बार मानते थे, मारते थे अपने विरोधियों को। तो इस तरीके से वो टोटली उनका अहिंसा का सिद्धांत नहीं मान पाए थे। धर्म एवं राजनीति। डॉक्टर लोहिया कहा करते थे कि राजनीति के बिना धर्म निष्प्राण हो जाता है तथा धर्म के बिना राजनीति काल ही बन जाती है। वे धर्म को दीर्घकालीन राजनीति तथा राजनीति को अल्पकालीन धर्म कहते थे। और ये फेमस कोटेशन इनकी है, कई बार ये कोटेशन डिफरेंट डिफरेंट वे में पूछी जाती है, ठीक है। तो इसको आपने याद रखना है कि धर्म और राजनीति दोनों के साथ जुड़े हुए हैं।
चौखंबा राज्य की परिकल्पना। चौखंबा राज्य की परिकल्पना का मतलब क्या है? चार खंबे होंगे आपकी राज्य के, राज्य के चार खंबे होंगे। तो आज चार पिलर माने जाते हैं हमारी डेमोक्रेसी के। चार पिलर कौन से हैं? पहला है लेजिस्लेटिव, दूसरा है एग्जीक्यूटिव, तीसरा है जुडिशरी और चौथा है मीडिया। लेकिन ये उन खंभों की ये बात नहीं कर रहे हैं, उन खंभों की ये बात नहीं कर रहे हैं, उन पिलर्स की ये बात नहीं कर रहे हैं। ये पिलर्स कौन-कौन से होंगे? राज्य के जो चार स्तंभ है उसको हम आगे डिटेल में देखेंगे। डॉक्टर लोहिया ने चार स्तंभों वाले राज्यों की परिकल्पना प्रस्तुत की है। उन्होंने इस राज्य में केंद्रीकरण तथा विकेंद्रीकरण की परम परस्पर विरोधी माने जाने वाली विचार विचारधाराओं का समन्वय किया है। यानी कुछ जगह पे इन्होंने केंद्रीकरण को सही माना, कुछ जगह पे इन्होंने विकेंद्रीकरण को सही माना। कहाँ केंद्रीकरण, कहाँ विकेंद्रीकरण, वो डिटेल में हम देखेंगे। इस व्यवस्था के अंतर्गत गांव, मंडल, प्रांत, केंद्र सभी के महत्व को स्वीकारा गया तथा उन्हें एक कार्यमूलक संघवाद की व्यवस्था के अंतर्गत एकीकृत किया गया है। तो चौखंबा राज्य में कौन-कौन से चार खंबे हो गए? पहला खंबा बेसिक, जो नींव का खंबा होगा वो होगा गांव। सबसे छोटी जो इकाई है वो है गांव। गांव के संग्रह से दूसरा खंबा बनेगा वो होगा मंडल, तीसरा खंबा बनेगा प्रांत और चौथा खंबा बनेगा प्रांत, आ, केंद्र। केंद्र यानी आपका सेंटर। तो ये चार खंबे, इन चार खंबों की बात की है डॉक्टर लोहिया ने, ठीक है। और इसे इन्होंने कहा कार्यमूलक संघवाद। कार्यमूलक संघवाद यानी जो कार्यों के आधार पे चलेगा, यानी गांव के काम अलग हो गए, मंडल के अलग, प्रांत के अलग, केंद्र के अलग, यानी कार्यमूलक संघवाद का सिद्धांत इन्होंने दिया है। इस राज्य के स्तंभों का संगठन इस प्रकार किया जाएगा कि सभी स्तंभ एक सूत्र में बंधे रहेंगे, यानी जो चारों के चार है इस प्रकार से इनका अरेंजमेंट किया जाएगा कि गांव मंडल से जुड़ा रहेगा, मंडल प्रांत से और प्रांत केंद्र के साथ जुड़ा रहेगा। डॉक्टर लोहिया मानते थे कि कलेक्टर या कलेक्टर का पद या ऐसे पद केंद्रीकरण की बदनाम संस्थाएं हैं, ऐसे पदों को समाप्त कर दिया जाना चाहिए। अब कलेक्टर क्या करता था? कलेक्टर का जो काम होता है, आज के टाइम आप देखोगे जो हमारी सिविल सर्विसेज है, आईएएस की जो हमारी संस्थाएं हैं, लाइक हमारा डीसी होता है, वो क्या होता है, सेंटर का प्रतिनिधि होता है, क्योंकि वो ऑल इंडिया सर्विस के द्वारा चुना गया है। तो ऐसे कलेक्टर की पदों को समाप्त करने की इन्होंने बात की थी, क्योंकि वो सेंटर का प्रतिनिधित्व करता था।
चौखंबा राज्य की विशेषताएं यहाँ पे हम देख लेते हैं। इसके अनुसार संपूर्ण सरकारी एवं योजना व्यय एक चौथाई भाग ग्राम मंडल एवं नगर पंचायत के माध्यम माध्यम से व्यय किया जाएगा। तो सबसे पहले क्या है, जो फंड आते हैं उनके टाइम में जो फंड आते हैं वो वो सेंट्रल सेंटर रिलीज करता था और सारा का सारा धन क्या है कभी भी गांव तक नहीं पहुंच पाता था। इसलिए इन्होंने बात की कि एक चौथाई यानी 25 प्रतिशत जो फंड है वो डायरेक्टली ग्राम मंडल और नगर पंचायतों के माध्यम से खर्च किया जाएगा। पुलिस व्यवस्था इन ग्राम मंडलों तथा पंचायतों के अधीन रहेगी। यानी जो पुलिस व्यवस्था है, आज के टाइम में पुलिस व्यवस्था क्या है, या तो राज्य के अधीन होती है या फिर किसके अधीन होती है, सेंटर के अधीन, जो सीआरपीएफ वगैरह आपने सुना होगा, या फिर राज्य पुलिस जैसे हिमाचल प्रदेश पुलिस, पंजाब पुलिस। तो इन्होंने क्या बोला, जो पुलिस व्यवस्था है या तो वो गांव के अधीन रहेगी या मंडल या पंचायतों के अधीन वो रहेगी। ठीक है, इस ये इन्होंने क्यों बोला, क्योंकि जो पुलिस होती है, पुलिस को एक दमनकारी शक्ति के रूप में राज्य प्रयोग करता है आंदोलनों को कुचलने के लिए। जिलाधीश का पद समाप्त करके उसके सभी कार्य जिले की विभिन्न संस्थाओं में विभाजित कर दिए जाए। जिलाधीश का मतलब होता है जो आपका डीसी होता है, जो आपका डीसी होता है डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, उसका पद समाप्त कर करके इन्होंने क्या बात, सॉरी ये डिप्टी कमिश्नर होगा डीसी, ठीक है। तो इसके स्थान पे इन्होंने क्या बात की, इन्होंने बात की कि जिले की विभिन्न संस्थाओं में उसको विभाजित कर दिया जाए। कृषि, उद्योग तथा अन्य प्रकार की संपत्ति का राष्ट्रीयकरण कर दिया जाए। अब देखिए, कृषि है, उद्योग है तथा अन्य प्रकार की संपत्ति का राष्ट्रीयकरण कर दिया जाए। यह संपत्ति ग्राम, मंडल, नगर और पंचायतों के अधीन रहेगी और उन्हीं के द्वारा शासित की जाएगी। कृषि के ऊपर अधिकार, उद्योगों के ऊपर अधिकार किसका होगा, ग्राम, मंडल, नगर और पंचायतों का। चौखंबा राज्य में राजनीतिक, प्रशासनिक एवं आर्थिक विकेंद्रीकरण की दिशा में प्रयास किए जाएंगे तथा छोटी मशीनों का आधिकारिक उपयोग किया जाएगा। तो बड़ी मशीनों का ये बिल्कुल विरोध करते हैं क्योंकि वो बेरोजगारी को ज़्यादा बढ़ावा देती है। चौखंबा राज्य का अगला पांचवा स्तंभ विश्व राज्य होगा। तो अभी चौखंबा राज्य की बात की है, जो चौखंबा राज्य जब सक्सेसफुल हो जाएगा तो चौ चौखंबा राज्य के बाद जो पांचवा खंबा होगा, पांचवा जो पिलर होगा, वो होगा विश्व राज्य। विश्व राज्य की इन्होंने बात की पांचवें खंबे के रूप में, ठीक है।
ओके, लोहिया मानते थे कि उपरोक्त चौखंबा राज्य के गठन से ही सामान्य व्यक्ति को स्फूर्ति प्रदान होगी तथा लोकतांत्रिक संवैधानिक सिद्धांतों के निर्माण एवं उनके व्यवहारिक स्वरूप को निखारने के प्रयासों को निरंतरता प्राप्त होगी। अब देखते हैं सप्त क्रांति का सिद्धांत। सप्त क्रांति का सिद्धांत यानी सात प्रकार की क्रांतियों की जो बात की है उसको डिटेल में हम देखेंगे। डॉक्टर लोहिया अनुभव करते हैं कि किसी एकजुट कार्यक्रम के अभाव में भारत में प्रतिपक्षी दल आपस में लड़ते रहते हैं, यानी कोई भी एक इंटीग्रेटेड कार्यक्रम नहीं है, एक ऐसा कार्यक्रम नहीं है जो कि सभी दलों को सर्वमान्य हो, इसलिए क्या है, हमेशा विपक्षी दल लड़ते रहते हैं। इसका लाभ सत्तारूढ़ दल को अनायास ही प्राप्त हो जाता है। उन्होंने समाजवाद के सार्वभौम सात सिद्धांत को व्यावहारिक रूप देने की बात की है, यानी समाजवाद की जो सात सिद्धांत है या समाजवाद की जो सात क्रांतियां हैं वो इस प्रकार है। पहली, स्त्री पुरुष समानता को स्वीकृति। लोहिया के समाजवाद में क्या किया जाएगा? लोहिया के समाजवाद के तहत स्त्री पुरुष को समानता प्रदान की जाएगी। जो अधिकार स्त्रियों को है वो अधिकार पुरुषों को प्राप्त होंगे। जितना वेतन पुरुषों को दिया जाता है उतना ही वेतन स्त्रियों को भी दिया जाएगा। जाति संबंधी तथा जन्म संबंधी असमानता की यहाँ पे समाप्ति होगी, यानी जाति के आधार पर, जन्म के आधार पर, लिंग के आधार पर और रंग के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव इनके समाजवाद में नहीं होगा। रंग भेद पर आधारित असमानता की समाप्ति होगी, ठीक है। विदेशियों द्वारा दमन की समाप्ति तथा विश्व सरकार का निर्माण, यानी विदेशियों का जो दमन है, जिस प्रकार से फॉरेन कॉलोनियलिज्म जो स्थापित किया जाता है उसका खात्मा होगा और विश्व सरकार का निर्माण होगा, ये चौथी क्रांति होगी। व्यक्तिगत संपत्ति पर आधारित आर्थिक असमानताओं का विरोध तथा उत्पादन में योजनाबद्ध वृद्धि, ठीक है। व्यक्तिगत संपत्ति क्या है, पूंजीवाद का यहाँ पे खात्मा होगा और योजनाबद्ध तरीके से वृद्धि की जाएगी। व्यक्तिगत अधिकारों के अतिक्रमण का इन्होंने विरोध किया है, यानी व्यक्तियों के अधिकारों का किसी भी प्रकार से अतिक्रमण इसमें नहीं होना चाहिए, हर व्यक्ति के अधिकारों को मान्यता मिलनी चाहिए। युद्ध के शस्त्रों का विरोध तथा सविनय अवज्ञा सिद्धांत की स्वीकृति, यानी शस्त्र हिंसा का विरोध होगा समाजवाद के अंदर और सविनय अवज्ञा सिद्धांत को स्वीकृति होगी। अगर नागरिकों को ये लगे कि हमारे अधिकार, हमारे अधिकारों का हनन किया जा रहा है चौखंबा राज्य के अंदर, तो क्या किया जाएगा, सविनय अवज्ञा को एक हथियार के रूप में अपनाया जा सकता है। तो ये थी सप्त क्रांति का सिद्धांत डॉक्टर लोहिया का। अब देखते हैं विश्व संसद का समर्थन, यानी इन्होंने जो विश्व राज्य की बात की है, जो कि पांचवा पिलर इन्होंने बताया है, और निरंकुश शासन का विरोध किया है।
डॉक्टर लोहिया ने वैश्विक समस्याओं को सुलझाने के लिए विश्व संसद का समर्थन किया है। वे चाहते थे कि वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनी गई विश्व संसद की स्थापना की जाए। तो इन्होंने कल्पना मात्र नहीं की है, इन्होंने ये भी सुझाया है कि किस प्रकार से वर्ल्ड पार्लियामेंट बनाई जाएगी। तो वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनी जाएगी विश्व संसद। इस पंचायत को समस्त राज्यों के युद्ध बजट का एक चौथाई अथवा पांचवा हिस्सा प्राप्त होना चाहिए। युद्ध बजट मतलब जो युद्धों पे खर्च होता है उसका एक बटा चार या फिर पांचवा हिस्सा क्या है आपको यूज करना पड़ेगा यहाँ पर, ताकि युद्ध कम से कम हो और युद्धों का जो बजट है वो सारा का सारा पार्लियामेंट में निवेश किया जाए। वे मानते थे कि सत्याग्रह के द्वारा भी विश्व पंचायत की स्थापना संभव है। लोहिया को निरंकुश शासन बिल्कुल भी स्वीकार्य नहीं था। वे आर्थिक एवं राजनीतिक विकेंद्रीकरण के समर्थक थे। वे आर्थिक एवं राजनीतिक सत्ता को राज्य, प्रांत, जिला तथा ग्राम स्तर पर बांटकर चौखंबा राज्य की स्थापना करना चाहते थे। अब देखते हैं लास्ट में इनके जाति संबंधी विचार। वह जाति को भारतीय समाज का एक कलंक मानते थे और इसे हर हाल में समाप्त करने के वे पक्ष में थे, क्योंकि यह एक राजनीतिक कारक न होकर सामाजिक कारक ज़्यादा प्रतीत होता है, इसलिए उन्होंने इसका समाधान समाज को ही करने की सलाह दी। यानी जाति व्यवस्था एक कलंक है और समाज की ही ये ड्यूटी है कि वो जाति व्यवस्था को खत्म करें। उनके अनुसार जाति प्रथा तभी समाप्त होगी जब विभिन्न समुदायों और जातियों के लोग एक दूसरे से मेलजोल और खान पान को बढ़ाएँगे। इसके लिए इन्होंने रोटी बेटी का सिद्धांत दिया, अर्थात इंटरकास्ट शादियां होनी चाहिए और एक दूसरे के हाथ का बनाया खाना खाना चाहिए। इससे क्या होगा? इससे छूत अछूत, शूद्र अशुद्ध और की मान्यताएँ समाप्त हो जाएगी जब लोग एक दूसरे के छुआ, हाथ का छुआ खाना खाएँगे और एक दूसरे के कास्ट के अंदर इंटरकास्ट मैरिज करेंगे। तो रोटी बेटी का सिद्धांत बहुत ही इंपॉर्टेंट इनका है और यही सिद्धांत सबसे पहले क्या है, अंबेडकर ने दिया था, लेकिन ये जो बेसिकली इसका प्रतिपादन लोहिया ने ही किया है। उपरोक्त कथनों पर चर्चा करने के बाद ये स्पष्ट हो जाता है कि डॉक्टर Ram Manohar Lohia पर मार्क्सवाद एवं गांधीवाद दोनों का बहुत गहरा प्रभाव पड़ा था। उन्होंने अपनी निराली शैली में इन दोनों महान विचारधाराओं के प्रमुख सिद्धांतों की व्याख्या की तथा उनमें समन्वय स्थापित करने का प्रयास किया। मुक्त चिंतन, निर्भीकता, मौलिकता और अनूठा समन्वयवाद उनके व्यक्तित्व की सहज विशेषताएं थी। इन्हीं के आधार पर उन्होंने एक नई समाजवादी व्यवस्था का स्वप्न देखा। तो दोस्तों, ये था पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट Ram Manohar Lohia का।
तो इससे पहले सत्रह वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, ये अठारहवीं वीडियो थी और दो वीडियो बचती है हमारी इंडियन पॉलिटिकल थिंकर के अंदर। तो सारी वीडियो अगर आप एक जगह देखना चाहते हैं विदाउट एड, किसी भी, क्योंकि बीच में जो ऐड आती है, विज्ञापन आते हैं, वो आपका ध्यान डिस्ट्रैक्ट करते हैं। विदाउट ऐड अगर आप देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, पहले लिंक पे क्लिक कीजिए, आप एप्लीकेशन पे जाएंगे क्वालिटी एंड फैक्ट पर, वहाँ से आप यूनिट थ्री परचेज कर सकते हैं जस्ट रुपीज़ हंड्रेड में। छः महीनों के लिए आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। So thank you friends, thanks for watching.